Mahadev कहते हैं कि दुनिया को अपने बारे में बताना है तो सफल बन जाओ और दुनिया के बारे में जानना है तो असफल हो जाओ। समय सबके लिए एक समान होता है, फिर भी कुछ लोग ऐसे मिल जाएंगे जो अक्सर समय ना होने का रोना रोते हैं। अक्सर ऐसे बहाने अपनी कमजोरी को छुपाने का आसान रास्ता होता है। हर किसी को अच्छे व्यक्ति की तलाश है। अच्छे व्यक्ति की तलाश करने की बजाय आप खुद इतने अच्छे बन जाओ कि आपसे मिलकर किसी की तलाश खत्म हो जाए। जीवन में वही लोग सफल होते हैं जो हर समय अपने कर्तव्य के प्रति गतिशील होते हैं। चाहे कितना भी बुरा क्यों ना हो तुम्हारे साथ, पर यकीन रखना इसमें भी Mahadev ने कुछ ना कुछ अच्छा ही सोचा होगा तुम्हारे लिए। समय का सदुपयोग करना जीवन की सफलता का सूत्र है। सबके लिए एक दिन में 24 घंटे ही मिलते हैं। कोई गप्पे मारने में समय गुजार देता है तो कोई समय का सदुपयोग करके इतिहास रच देता है। आपको क्या करना है आप खुद निर्णय लें। अगर आप प्रयास या कोशिश नहीं करते तो आप कभी अपने जीवन में सफल नहीं हो सकते। जीवन का मतलब तब और दुगना हो जाता है जब लोग आपके हारने का इंतज़ार करने लगते हैं। सिर्फ सपनों से कुछ नहीं होता, सफलता प्रयासों से हासिल होती है। जीतने वालों की आंखों में कामयाबी के सपने होते हैं और हारने वालों के पास खोखली योजनाएं होती हैं। जो सिर्फ फिरे होते हैं वो इतिहास लिखते हैं। समझदार लोग तो सिर्फ उनके बारे में पढ़ते हैं। बाधाएं ऐसी डरावनी चीज़ है जो लक्ष्य से हटने पर आपको दिखती है। लगातार आगे बढ़ते रहने के लिए ये ज़रूरी है कि हम निरंतर अपने लक्ष्य को बड़ा करते जाएं। हमें हमेशा ये नहीं सोचना चाहिए कि हम अपने जीवन में कितने खुश हैं, बल्कि ये सोचना चाहिए कि हमारी वजह से दूसरे कितने खुश हैं। दूसरों की मदद किए बिना हम अपनी मदद नहीं कर सकते। दूसरों को फ़ायदा पहुंचाए बिना हम खुद को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते। दूसरों को खुशहाली दिलाए बगैर हम खुशहाल नहीं हो सकते। जब आप कुछ नया करना चाहेंगे तो लोग पहले आप पर हंसेंगे, फिर आपके सफल होने पर लोग आपकी नकल करेंगे। मेहनत एक ऐसी सुनहरी चाबी है जो बंद भाग्य के दरवाजे को खोल देती है। मुश्किलों से डर कर भाग जाने से कहीं बेहतर है उसका डटकर मुकाबला करना। जो डरते हैं उन्हें कुछ हासिल नहीं होता, और जो मुश्किलों से लड़ते हैं वो एक दिन अपनी मंजिल पा ही लेते हैं। अगर आपके अंदर आलस्य है और कल पर कार्य डालने की आदत रखते हैं तो आप अपने जीवन के बहुमूल्य समय को यूं ही गंवा देते हैं। हजारों दियों को एक बार दिए से बिना उसका प्रकाश कम किए जलाया जा सकता है। खुशी बांटने से खुशी कम नहीं होती।
महान सपनों को देखने वाले और उन्हीं की कल्पना करने वाले स्वयं ही अपने महान सपनों के कारण महान बनते हैं। क्रोध के समय थोड़ा रुक जाए और गलती के समय थोड़ा झुक जाए तो दुनिया की सब समस्याएं हल हो जाएंगी। Mahadev कहते हैं कि कर्म का ही सारा खेल है, यह लौट कर ज़रूर आता है। जैसा आप आज किसी को रुला रहे हैं, कोई और कल तुम्हें रुलाएगा। ना तो बुरे कर्म अच्छे कर्मों को काट सकते हैं, ना ही अच्छे कर्म बुरे कर्मों को काट सकते हैं। जो जैसा करेगा उसे वैसा ही भुगतना पड़ेगा। चिंतन, मनन और एकाग्रता असंतुलित मन को संतुलित करने की एक बेहतरीन कला है। बार बार प्रयास करना आदत बन जाती है और आदत अगर अच्छी हो तो एक दिन सफलता ज़रूर बन जाती है। जो लोग छोटी छोटी बातों पर रो देते हैं वो किसी के बारे में दिमाग से नहीं, सिर्फ दिल से सोचते हैं। जो दूसरों को हंसाने के लिए हंसते हैं, Mahadev उनको कभी रोने नहीं देते। हौसला मत हार ये राहगीर, अगर दर्द यहाँ मिलता है तो दवा भी यहीं मिलेगी। Mahadev का सच्चे मन से लिया गया नाम और मेहनत से किया गया काम कभी विफल नहीं जाता। दुख की शाम हो या खुशी का सवेरा, Mahadev मुझे तो चाहिए बस आपके दिल में बसेरा। क्या धन क्या संपत्ति, सब यहीं रह जाएगा। भोले के भक्त बनो, जीवन सफल हो जाएगा। कैसे कह दूं कि मेरी हर दुआ बेअसर हो गई है। मैं जब जब भी रोया मेरे भोलेनाथ को खबर हो गई है। भोले तेरी भक्ति की अनोखी छाया है, आया हूं जब से आपकी शरण में, खुद को हर दुख से दूर पाया है। जिंदगी ने बहुत कोशिश की मुझे रुलाने की, मगर डमरू वाले ने जिम्मेदारी उठा रखी है मुझे हंसाने की। मेरी जिंदगी Mahadev के सहारे, हम उनके और वो हमारे। किसी से रखा नहीं अब मैंने वास्ता, शिव ही मेरी मंजिल, शिव ही मेरा रास्ता। Mahadev कहते हैं मित्रता काजल की तरह होनी चाहिए। जब आप हंसे तो वो चमके, जब आप रोए तो वो बिखर जाए। इज्जत किसी इंसान की नहीं होती, ज़रूरत की होती है। ज़रूरत ख़त्म तो इज्जत ख़त्म। सच भी कभी कभी बेबस नज़र आता है। जहाँ चार झूठे इकट्ठे हो जाए वहाँ सच्चा भी हार जाता है। जो लोग तुमसे कहते हैं कि मेरे पास टाइम नहीं है, असल में उनके खास रिश्तों की लिस्ट में आपका नाम ही नहीं है। कभी कभी किसी के शब्द हमें इतने चुभ जाते हैं कि हम चुप से हो जाते हैं और ये सोचते हैं कि क्या वाकई में हम इतने बुरे हैं।
तलवार के घाव मिट जाते हैं, लेकिन बातों के घाव हमेशा रहते हैं। अनुभव कहता है कि खामोशियां ही बेहतर है, शब्दों से लोग रूठते बहुत हैं। जो आपको छोड़कर गए हैं वो भी वापस आएंगे। आप एक बार कामयाब होकर तो देखो। ठीक उस खाली लिफाफे की तरह होते हैं कुछ रिश्ते, जिनके अंदर कुछ भी नहीं होता और हम उन्हें संभाल संभाल कर रखते हैं। बुरा तो सबको लगता है, लेकिन कुछ लोग दर्द छुपाना जानते हैं। एक झूठे इंसान की यही सज़ा होती है कि जब वो सच बोलता है तो उस पर कोई विश्वास नहीं करता। ज़्यादा अपनापन दिखाने वाले लोग एक दिन बता ही देते हैं कि वो कितने पर आए हैं। Mahadev कहते हैं, पतझड़ हुए बिना पेड़ों पर नए पत्ते नहीं आते, फिर कठिनाइयाँ और संघर्ष सहे बिना अच्छे दिन कैसे आएंगे। अगर अभी आपके जीवन में दुख और परेशानियां हैं तो धैर्य रखो, आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। लोग डूबते हैं तो समंदर को दोष देते हैं, मंजिल ना मिले तो किस्मत को दोष देते हैं। खुद तो संभल कर चलते नहीं, जब लगती है ठोकर तब पत्थर को दोष देते हैं। आप एक ही गलती को रोज़ दोहराकर अपने परिणाम को, अपने जीवन को नहीं बदल सकते। इंसान घर बदलता है, रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, फिर भी परेशान रहता है, क्योंकि वह खुद को नहीं बदलता। चेहरा सुंदर हो या ना हो, पर शब्दों का सुंदर होना ज़रूरी है, क्योंकि लोग चेहरे भूल जाते हैं पर शब्दों को नहीं भूलते। अपनी समस्या Mahadev को सौंप दो, क्योंकि जितना आप जीवन भर में नहीं कर सकते उससे कहीं ज़्यादा वो आपके लिए एक पल में कर देंगे। इस जीवन का पैसा अगले जन्म में काम नहीं आता, मगर इस जन्म का पुण्य जन्मों जन्मों तक काम आता है। किसी की अच्छाई का ज़्यादा फ़ायदा मत उठाओ कि वो बुरा बनने के लिए मजबूर हो जाए। बुरा हमेशा वही बनता है जो अच्छा बनकर टूट चुका होता है। मार्ग में बाधाएं आने से मार्ग को बदलना उचित है, किंतु उसके लिए लक्ष्य को बदलना बिल्कुल ही अनुचित है। संघर्ष तुम करो, मित्रता चुनौतियों का तुम शिकार करो। थकना रुकना है कायरों का काम, मेहनत से अपनी चमत्कार करो। कम बोलने वाले और ज़्यादा सुनने वाले लोग बहुत तेजस्वी होते हैं। Mahadev की अदालत में आपके कर्म ही आपकी पहचान होती है, नाम से तो बस पुकारा जाता है। इसलिए जीवन में अच्छे कर्म करते रहिए। इंसानियत और मेहनत इंसानियत और मेहनत से ऊंचे कर्म होते हैं और इन कर्मों से मनचाही सफलता प्राप्त होती है। Mahadev कहते हैं, उन व्यक्तियों के जीवन में आनंद और शांति कई गुना बढ़ जाती है जिन्होंने प्रशंसा और निंदा में एक जैसा रहना सीख लिया है। एक इंसान की मदद करने में दुनिया तो नहीं बदलने वाली, लेकिन आप जिस इंसान की मदद करेंगे उसकी दुनिया बदल सकती है। एक खुशहाल जीवन जीने के लिए एक स्वीकार करना ज़रूरी है कि जो कुछ भी हमारे पास है वही सबसे अच्छा है। सफाई देने में अपना वक्त बर्बाद मत कीजिए, क्योंकि लोग वही सुनते हैं जो वो सुनना चाहते हैं। सुबह का मतलब केवल सूर्योदय नहीं होता, ये सृष्टि की खूबसूरत घटना है जहां अंधकार को मिटाकर सूरज नई उम्मीदों का उजाला फैलाता है। मान सम्मान किसी को देने से नहीं मिलते, अपनी योग्यता के अनुसार मिलते हैं। बेवजह खामोश होकर क्यों बैठा है, ना जाने कौन सा अफसोस लेकर बैठा है। ख्वाहिशों की पतंग को थोड़ी ढील दे, अपने ख्वाब की उड़ान को नया मोड़ दे। आजकल आवाज़ में हर किसी की ताकत होती है, आप अपने विचार को भी थोड़ी सी ताकत ज़रूर दो। अगर जीवन में आनंद प्राप्त करना है तो अपनी ज़िंदगी की कहानी के लेखक खुद बने। आपकी हर सुबह आप पर निर्भर करती है कि आप कितना अच्छा बनना चाहते हैं। जिन्हें अपने काम से प्रेम और लगन होती है उनकी सुबह जल्दी होती है। आप अपनी कमज़ोरी को ढूंढ लो, मेहनत करने की क्षमता खुद ब खुद आ जाएगी। वक्त के सामने झुका नहीं जाता, बस वक्त से सीखा जाता है। सबसे पहले मन से निकाल दो कि इस दुनिया में असंभव नाम की कोई चीज़ भी है। अगर आप सोच सकते हैं तो निश्चित ही उसे आप पूरा भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। आशा करता हूँ कि आप लोगों ने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। मिलते हैं आप लोगों से एक नई वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, har har mahadev.